Hello everyone, welcome to Ziddi birds. तो आज के इस वीडियो में हम किसी भी संख्या को जो किलोमीटर में दी होती है उसे हम मीटर में कैसे बदलते हैं यही सीखेंगे। तो इसके लिए आपको एक चीज़ याद रखना होगा, एक किलोमीटर एक हज़ार मीटर के बराबर होता है या फिर एक हज़ार मीटर एक किलोमीटर के बराबर होता है। तो यहाँ पे जो दी गई संख्या है वो किलोमीटर में है, तो हमें इसे किस चीज़ में कन्वर्ट करना है, मीटर में। यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है पाँच किलोमीटर, तो इसे हमें किस चीज़ में बदलना है, मीटर में। तो कैसे बदलेंगे यहाँ पे देख लीजिए। सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो पाँच किलोमीटर है इसको हम इस तरीके से भी यहाँ पे लिख सकते हैं, पाँच गुना एक किलोमीटर। देखिए यहाँ पे एक किलोमीटर से हम यदि पाँच में गुना करेंगे तो पाँच किलोमीटर ही आएगा। तो या फिर आप पाँच किलोमीटर लिखिए या फिर पाँच गुना एक किलोमीटर लिखिए, इन दोनों में कोई भी फ़र्क नहीं है, इसीलिए पाँच किलोमीटर को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं। अब देखिए आगे क्या करना है, यहाँ पे क्या है, पाँच है तो लिखेंगे पाँच गुना एक किलोमीटर कितने मीटर के बराबर होता है, एक हज़ार मीटर के। तो एक किलोमीटर की जगह पे हम क्या लिखेंगे, एक हज़ार मीटर, एक हज़ार मीटर। अब हम क्या करेंगे, पाँच से एक हज़ार मीटर में गुना करेंगे, तो ये कितना हो जाएगा, पाँच से एक हज़ार मीटर में गुना कीजिए, ये हो जाएगा पाँच हज़ार मीटर। तो देखिए पाँच किलोमीटर को यदि हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, पाँच हज़ार मीटर। अब इसके बाद में अगला क्वेश्चन है हमारा चार किलोमीटर आठ सौ छब्बीस मीटर। तो यहाँ पे देखिए किलोमीटर भी है और मीटर भी है, तो हमें तो मीटर में बदलना है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो संख्या किलोमीटर में दी गई है उसे हम सबसे पहले मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे। यहाँ पे देखिए क्या है, चार किलोमीटर है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसे मीटर में बदल लेंगे। यहाँ पे लिखिए चार गुना एक किलोमीटर, क्योंकि एक किलोमीटर से यदि हम चार में गुना करेंगे तो कितना आएगा, चार किलोमीटर ही आएगा। तो या तो आप चार किलोमीटर ऐसे भी लिख सकते हो या फिर इसे हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ये दोनों एक दूसरे के बराबर ही होगा। अब देखिए यहाँ पे क्या है, आठ सौ छब्बीस मीटर है, तो यहाँ पे हम प्लस का साइन देंगे और यहाँ पे क्या है, आठ सौ छब्बीस मीटर, तो लिखेंगे आठ सौ छब्बीस मीटर। अब इसके बाद में यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, चार है तो यहाँ पे लिखिए चार गुना, यहाँ पे एक किलोमीटर है तो एक किलोमीटर कितने मीटर के बराबर होता है, एक हज़ार मीटर, तो यहाँ पे लिखेंगे एक हज़ार मीटर।
इसे कोष्ठ से आप यहाँ पे घेर भी सकते हो। अब यहाँ पे क्या है, प्लस है तो प्लस का साइन देंगे। यहाँ पे क्या है, 826 मीटर, तो लिखेंगे 826 मीटर। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, अब चार से हम 1000 मीटर में गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, 4000 मीटर। और प्लस में क्या है, 826 मीटर, तो यहाँ पे लिखेंगे प्लस 826 मीटर। अब देखिए ये भी मीटर में है और ये भी मीटर में है, तो हम इसे आसानी से जोड़ सकते हैं। तो 4000 मीटर में 826 मीटर को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, 4826 मीटर। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद में क्वेश्चन नंबर तीन में है आठ दशमलव सात सौ पच्चीस किलोमीटर। तो इसमें आपको एक चीज़ समझना होगा, यहाँ पे दशमलव से जो पहले की संख्या है वो किस चीज़ में होगी, किलोमीटर में होगी। यानी कि यहाँ पे जो आठ है वो किस चीज़ में होगा, किलोमीटर में होगा। और दशमलव के बाद वाली जो संख्या है यहाँ पे 725, ये किस चीज़ में होगा, मीटर में होगा। क्योंकि आपको पता है कि एक हज़ार मीटर जो होता है वो एक किलोमीटर के बराबर होता है। यानी कि एक हज़ार मीटर से जो भी संख्या कम होगी तो वो किस चीज़ में चली जाएगी, मीटर में। तो यहाँ पे देखिए ये एक हज़ार से कम वाली संख्या है 725, तो ये किस चीज़ में होगा, मीटर में। तो आप इसे इस तरीके से भी यहाँ पे लिख सकते हैं, दशमलव से पहले वाली संख्या किस चीज़ में होगी, किलोमीटर में, तो इसे हम लिखेंगे आठ किलोमीटर। और दशमलव के बाद वाली जो संख्या है वो किस चीज़ में है, मीटर में, तो हम इसे इस तरीके से लिखेंगे आठ किलोमीटर प्लस सात सौ पच्चीस मीटर। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा यहाँ पे। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे, आठ किलोमीटर है तो हम इसे क्या करेंगे, सबसे पहले मीटर में बदलेंगे, क्योंकि किलोमीटर से हमें किस चीज़ में कन्वर्ट करना है, मीटर में। तो आठ किलोमीटर को मीटर में बदल लेते हैं। तो इसके लिए करेंगे क्या, आठ गुना एक किलोमीटर, आठ से एक किलोमीटर में गुना करेंगे तो आठ किलोमीटर ही आएगा। इसके बाद प्लस सात सौ पच्चीस मीटर है तो यहाँ पे लिखेंगे प्लस सात सौ पच्चीस मीटर। अब इसके बाद में क्या करेंगे, आठ गुना एक किलोमीटर कितने मीटर के बराबर होता है, एक हज़ार मीटर के, तो यहाँ पे लिखेंगे एक हज़ार मीटर। यहाँ पे हम कोष्ठ लगा सकते हैं, प्लस में सात सौ पच्चीस मीटर है तो लिखिए प्लस सात सौ पच्चीस मीटर।
अब देखिए आठ से एक हज़ार मीटर में गुना कीजिए, कितना आ जाएगा? आठ हज़ार मीटर प्लस में सात सौ पच्चीस मीटर। अब यहाँ पे देखिए ये भी मीटर में है, ये भी मीटर में है, तो दोनों को जोड़ देंगे। आठ हज़ार मीटर में सात सौ पच्चीस मीटर को जोड़िए, कितना आ जाएगा? आठ हज़ार सात सौ पच्चीस मीटर। तो यही हमारा क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद में लास्ट क्वेश्चन है हमारा चौथा, चौबीस बट्टा छः सौ किलोमीटर। तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए चौबीस बट्टा छः सौ है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, चौबीस बट्टे छः सौ लिखेंगे गुना एक किलोमीटर। तो यदि हम चौबीस बटा छः सौ किलोमीटर को चौबीस बट्टा छः सौ गुना एक किलोमीटर लिखेंगे, फिर भी इन दोनों में कोई भी फर्क नहीं है, ये दोनों एक दूसरे के बराबर है। अब देखिए आगे कैसे बनाना है। चौबीस बटा छः सौ गुना एक किलोमीटर कितने के बराबर होता है? एक हज़ार मीटर के। तो यहाँ पे लिखेंगे एक हज़ार मीटर। अब देखिए यहाँ पे जो संख्या आसानी से कटेगी उसे हम काट लेंगे। तो देखिए यहाँ पे दो जीरो से दो जीरो यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे दस है, यहाँ पे छः है और यहाँ पे चौबीस है। तो देखिए छः से चौबीस आसानी से कट जाएगा, यहाँ पे छः चौक चौबीस। तो यहाँ पे क्या है, चार है और यहाँ पे दस है, तो ये आमने सामने की संख्या हो जाएगी। तो इसका हम क्या करेंगे, गुना कर देंगे। तो चार से दस में गुना करेंगे, कितना आ जाएगा, चार दहाई का चालीस, और मीटर में है तो यहाँ पे हम लिखेंगे मीटर। तो यही चालीस मीटर हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यानी कि चौबीस बट्टा छः सौ किलोमीटर को हम मीटर में बदलते हैं तो हमारा आंसर कितना आएगा, चालीस मीटर।